कैसे हैं आप सब दोस्तों? माँ पार्वती और शिव के मिलन का त्योहार है आज और वो है हरियाली तीज। तेरह अगस्त सोमवार के दिन बहुत ही खूबसूरत दिन, एक सौ तीस सालों के बाद इस बार तीज पर ऐसा अद्भुत संयोग आ रहा है। सावन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया है, श्रावणी तीज भी कहते हैं, कोई लोग इसे हरियाली तीज भी कहते हैं और कुछ जगह पर कोई लोग इसे कजली तीज कहते हैं। वैसे कजली तीज अब से पंद्रह दिन के बाद आने वाली है और इस बार हरियाली तीज सावन के सोमवार को है, इसलिए इसका महत्व और भी कई गुना ज़्यादा बढ़ गया है। दोस्तों, शिव जी आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करेंगे अगर सुहागन महिलाएं और कुंवारी लड़कियां कुछ काम होते हैं जो करते हैं, और पुरुष को भी बच के रहना नहीं है, पुरुष को भी इसमें शामिल होना है। तीज भगवान शिव और माता पार्वती के मिलन का त्योहार है। माना जाता है कि हरियाली तीज के त्योहार के बारे में कि माँ पार्वती ने एक सौ सात जन्म लिए थे भगवान शंकर को अपने पति के रूप में पाने के लिए। माँ पार्वती के कठोर तप और उनके एक सौ आठवें जन्म में भगवान ने पार्वती जी को अपने पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। तीज के दिन महिलाओं को अपने अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत और उपवास रखना चाहिए और पति की प्राप्ति के लिए अविवाहित लड़कियां भी इस व्रत को रख सकती हैं। मान्यता ऐसी आती है कि तीज का व्रत रखने से विवाहित स्त्रियों के पति की उम्र लंबी होती है और अगर अविवाहित लड़कियां इस व्रत को रखें तो उनको मनचाहा जीवन साथी प्राप्त होता है। इस दिन महिलाओं को निर्जला व्रत रखना चाहिए। आप चाहें अगर व्रत नहीं रखना चाहते हैं, वैसे भी सोमवारी है, कर सकते हैं, नहीं भी रखना चाहते हैं तो छोटे छोटे उपाय बताऊंगी आज के दिन शगुन के, वो आपको एक छोटा सा काम जरूर करना है। इससे आपके पति की आयु लंबी होगी। आपके पति अगर आपको दिल से प्यार नहीं करते, आपको लगता है कि आप दोनों के पति पत्नी के प्यार में कुछ कमी आ रही है, तो आज के दिन आपको एक छोटा सा उपाय करना है। इस दिन जो लोग व्रत करते हैं वो लोग के लिए माना जाता है कि करवा चौथ से भी अधिक कठिन होता है ये व्रत, क्योंकि इस दिन महिलाएं पूरा दिन बिना भोजन और जल के व्यतीत करती है। दूसरे दिन सुबह स्नान करने के बाद, पूजा करने के बाद व्रत को पूरा करके भोजन ग्रहण किया जाता है। साल भर में कुल चार तीज मनाई जाती है, जिनमें हरियाली तीज का महत्व अपने आप में बहुत ही विशेष होता है। ये त्योहार मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश यानी नॉर्थ इंडिया में मनाया जाता है ज़्यादा। और श्रावण माह के शुक्ल पक्ष में पड़ेगी ये तृतीया, इस दिन को बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका शुभ मुहूर्त आपको सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट पर शुरू होगा और चौदह अगस्त को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट तक ये हरियाली तीज का शुभ मुहूर्त रहने वाला है।
दोस्तों, कुछ जगह पर जहां पर इसे सिंधारा या सिंजारा बोल के भी मनाया जाता है और इस दिन नवविवाहितों के मायके से उनके ससुराल वालों के लिए वस्त्र, आभूषण, श्रृंगार, Mehndi आदि बेटी के लिए भेजी जाती है। आना माना जाता है कि नवविवाहितों को मायके आने का न्योता दिया जाता है और तीज पर हर कन्या और महिला को एक काम जरूर करना है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बता दूं, एक छोटा सा काम आपके पति को बहुत ही लंबी आयु दे सकता है और जो भी अविवाहित लड़कियां हैं वो एक छोटा सा काम करे तो मनचाहा वर की प्राप्ति होती है। और वो है कि आज के दिन हर कन्या को, हर महिला को Mehndi ज़रूर लगानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आज अगर आप लगा लेते हैं Mehndi तो आपके पति की आयु तो लंबी होती ही है, साथ ही साथ आपके सुहाग की रक्षा के लिए Mehndi रचानी भी बहुत ज़रूरी होती है। इससे आपके बुध और शुक्र ग्रह बलवान होंगे और शुक्र ग्रह क्या होता है? लग्जरी का प्रतीक होता है। तो अगर आप अपने हाथों में Mehndi लगाती हैं तो आपके घर में धन और ऐश्वर्य तो आता ही है, साथ ही साथ पति के प्यार का कारक भी शुक्र ग्रह माना जाता है। इसलिए अगर Mehndi लगाते हैं आज के दिन तो हर सुख की प्राप्ति होती है। आपको Mehndi के पत्ते अगर आपको कहीं से मिल जाए तो इनको घोल कर आपको सिर पर, पंजों पर, हथेली में, तलवों में, हर जगह लगानी चाहिए। Mehndi के पत्ते बहुत ही लाभकारी होते हैं। तो अगर आज के दिन तो आप हाथों में Mehndi सजाएं, पर बाकी दिन भी अगर आप घर में Mehndi यूज़ करते हैं तो ये आपके लिए लग्जरीज लेके आता है। महिलाएं Mehndi के यूसेज से शांत रहती है, चिड़चिड़ापन दूर होता है, घर में क्लेश नहीं करती हैं, घर के सभी सदस्यों को प्यार करती है। यहाँ तक कि माना जाता है जोड़ों के दर्द में भी Mehndi से आराम मिलता है। इसलिए दोस्तों, हमारे त्योहारों को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया है और ख़ास कर ये तीज का त्यौहार हमें मैसेज देता है कि हर स्त्री को, हर लड़की को Mehndi ज़रूर लगानी चाहिए। दोस्तों, माँ पार्वती की पूजा करें। बता दूं आपको तीज का मतलब क्या होता है, तीन चीज़ों का त्याग करना। इस दिन सुहागन महिलाओं को तीन बातों का त्याग करना चाहिए, प्रण लेना चाहिए। एक तो ये पहला कि पति से वो किसी भी हालत में छल और कपट नहीं करेंगी। दूसरी चीज, पति से कभी भी झूठ नहीं बोलेंगी, दुर्व्यवहार नहीं करेंगी। तीसरी चीज, किसी पराई की निंदा नहीं करेंगी। इस तरह से अगर आप तीज का व्रत इन तीन चीज़ों को त्याग कर करती हैं तो बाबा भोलेनाथ, माता पार्वती आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। इस बार बहुत ही खास है ये तीज का व्रत। सावन सोमवार को व्रत है। आपको गुलाबी रंग का यानी पिंक कलर का वस्त्र धारण करना चाहिए। हो सके पिंक ना हो तो ग्रीन करें, ग्रीन बहुत ही खूबसूरत होता है। और साथ ही साथ आपको सेम कलर की गुलाबी या हरे रंग की चुन्नी पहननी चाहिए। गुलाब का इत्र लगा सकते हैं तो ये बहुत अच्छा होगा। और गुलाबी, लाल और हरे रंग की चूड़ियाँ आपको आज के दिन ज़रूर पहननी चाहिए। गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाएं। आपके सुहाग की रक्षा होगी, आपके पति और बच्चों की आयु बढ़ेगी। जो भी कुंवारी कन्याएं हैं उनकी शादी के योग बनेंगे। सुहागन महिलाएं और कुंवारी कन्याओं को दोपहर से शाम तक सज धज कर फिर शाम के वक्त शिव मंदिर जाना चाहिए। शिव मंदिर जा कर के आपको रोली और सिंदूर पार्वती माता को ज़रूर चढ़ाना चाहिए। गुलाब का इत्र चढ़ाएं, बताशे, खीर, सूजी और हलवे का भोग लगाएं। बेलपत्र, धतूला धतूरा, चावल, सफ़ेद रंग की बर्फी चढ़ाकर शंकर जी का दूध और जल से अभिषेक करें। पूजा में ध्यान रखें, शिव जी की पूजा में सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाएं और माता पार्वती को लाल रंग के फूलों से श्रृंगार करें। आप चाहें तो जूही, चमेली और गुलाब के फूल भी चढ़ा सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखें, हरियाली तीज की पूजा शाम को ही की जाती है, जब दिन और रात मिलते हैं उस समय को हम प्रदोष काल कहते हैं। इसी समय आपको स्वच्छ वस्त्र पहन करके पूजन करना चाहिए, पवित्र होकर के। और जो लोग घर में अगर मंदिर नहीं जाना चाहते, घर में पूजन करना चाहते हैं, तो आप अपने सभी फ्रेंड्स को इकट्ठा, फैमिली को इकट्ठा करके भी इस पूजन को कर सकते हैं। तीन मूर्तियां बना लें, एक गणपति देव की, एक माता पार्वती की, एक भगवान शिव की। काले रंग की मिट्टी से या हरे रंग की मिट्टी से इन मूर्तियों को बनाने का विधान आता है। परंपरा के अनुसार ये मूर्तियां अगर सोने की हो जाए तो बहुत ही खूबसूरत होती है, लेकिन काली मिट्टी से आप इसे अपने हाथों से मूर्ति का शेप देके बना सकते हैं। फिर भगवान शिव को वस्त्र आदि भेंट करें, जैसे अभिषेक करते हैं वैसे करें, और माता पार्वती को सुहाग की चीज़ें, सोलह श्रृंगार की चीज़ें आपको अर्पित करनी चाहिए। सोलह श्रृंगार की चीज़ें चढ़ाने के बाद आप पूरी श्रद्धा के साथ पूजा आदि करें। इसके बाद व्रत की कथा सुने या पढ़ें, और फिर जो भी सुहाग की सामग्री है वो बायने के तौर पे अपनी सासू को या ननद को या जेठानी हो, जो भी बड़ी स्त्री हो आपसे, आप चाहें तो अपने नेबर्स को भी किसी को दे सकते हैं या किसी और सुहागन ब्राह्मण आदि को दे सकते हैं, किसी गरीब स्त्री को, पर सुहागन स्त्री को आप ये श्रृंगार की चीज़ें दान कर दें। कथा पढ़ने के बाद भगवान गणेश की आरती आपको ज़रूर करनी चाहिए और फिर शिव और माता पार्वती की आरती करें, ये भी बहुत अच्छा होता है। तीनों देवी देवताओं की मूर्तियों की परिक्रमा करनी चाहिए। ध्यान रखें, शिव जी की परिक्रमा आधी होती है, इसलिए उससे ज़्यादा उनकी परिक्रमा नहीं करनी चाहिए। आप चाहें तो अपनी जगह पे खड़े खड़े चार बार घूम लें, फिर पूरे मन से प्रार्थना करें, अपने सुहाग की रक्षा के लिए, अपने परिवार की रक्षा के लिए प्रार्थना करें।
पूरी रात्रि जागरण अगर कर सकें तो ये बहुत लाभदायक होता है। मन में पवित्र विचार रखें, ईश्वर की भक्ति करें, पूरी रात जागरण करें और अगले दिन सुबह भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश की स्नान करके फिर से पूजन करके माता पार्वती को एक चुटकी सिंदूर आपको अर्पित करना है। इस एक चुटकी सिंदूर को पहले एक चुटकी माता रानी को अर्पित करें सिंदूर, उसके बाद एक चुटकी सिंदूर लेकर के आपको अपनी मांग भर लेनी है। अगर आपके पतिदेव इस समय आपके साथ होते हैं और अगर वो आपकी मांग भरते हैं, एक चुटकी सिंदूर डालते हैं आपकी मांग में इस दिन, तो ये बहुत ही लकी कहलाता है। भगवान को खीरा हुआ, हलवा हुआ, मालपुआ हुआ, इन चीज़ों का भोग लगाएं और फिर किसी भी गरीब को, ब्राह्मण को अगर हो सके तो दान करके आपको फिर अपने पति को पहले खिलाएं और साथ साथ, और आजकल का तो ज़माना ऐसा है पति पत्नी एक साथ हैं तो दोनों साथ मिलकर के भोजन कर सकते हैं। ये सभी रीति पूर्ण होने के बाद जो भी चीज़ें आपकी पूजन सामग्री वगैरह है वो किसी पवित्र नदी में, तालाब में प्रवाहित कर दें या फिर आप चाहें तो किसी पीपल के पौधे के नीचे भी रख सकते हैं। इस इस तरह से व्रत को संपूर्ण करना चाहिए। जो भी महिलाएं, जो भी ब्रजनारी परिवार की महिलाएं इस कथा को सुनना चाहती हैं, उन सभी को मैं आगे सुना देती हूँ, ध्यान से सुने। इस व्रत के महत्व की कथा भगवान शिव ने पार्वती जी को स्वयं सुनाई थी, उनके पूर्व जनन का स्मरण करवाया था। इस प्रकार कही थी। शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, बहुत पहले समय में तुमने हिमालय पर मुझे वर के रूप में पाने के लिए घोर तपस्या की थी। इस दौरान तुमने अन्न और जल त्याग कर, सूखे पत्ते चबाकर दिन व्यतीत किया। मौसम की परवाह किए बिना तुमने निरंतर तप किया। तुम्हारी इस स्थिति को देखकर तुम्हारे पिता बहुत दुखी और नाराज थे। ऐसी स्थिति में नारद जी तुम्हारे घर पधारे। जब तुम्हारे पिता ने उनसे आगमन का कारण पूछा तो नारद जी बोले, हे गिरिराज, मैं भगवान विष्णु के भेजने पर यहाँ आया हूँ। आपकी कन्या की घोर तपस्या से प्रसन्न होकर वो उससे विवाह करना चाहते हैं। इसके बारे में मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। नारद जी की बात सुनकर पर्वतराज अति प्रसन्नता के साथ बोले, हे नारद जी, यदि स्वयं भगवान विष्णु मेरी कन्या से विवाह करना चाहते हैं तो इससे बड़ी कोई बात हो ही नहीं सकती। मैं इस विवाह के लिए तैयार हूँ। शिवजी पार्वती माता से आगे कहते हैं, तुम्हारे पिता की स्वीकृति पाकर नारद जी विष्णु भगवान के पास गए और यह शुभ समाचार सुनाया। लेकिन जब तुम्हें इस विवाह के बारे में पता चला तो तुम्हें बहुत दुख हुआ। तुम मुझे यानी कैलाशपति शिव को मन से अपना पति मान चुकी थी। तुमने अपने व्याकुल मन की बात अपनी सहेली को बताई। तुम्हारी सहेली से सुझाव मिला कि वह तुम्हें एक घनघोर वन में ले जाकर छुपा देगी और वहां रहकर तुम शिवजी को प्राप्त करने की साधना करना। इसके बाद तुम्हारे पिता तुम्हारे घर तुम्हें घर में ना पाकर बड़े चिंतित और दुखी हुए।
वो सोचने लगे कि यदि विष्णु जी बारात लेकर आ गए और तुम घर पर ना मिली तो क्या होगा। उन्होंने तुम्हारी खोज में धरती पाताल एक करवा दिया, लेकिन तुम नहीं मिली। तुम वन में एक गुफा के भीतर मेरी आराधना में लीन थी। भाद्रपद तृतीय शुक्ल को तुमने रेत से एक शिवलिंग का निर्माण किया, मेरी आराधना की, जिससे प्रसन्न होकर मैंने तुम्हारी मनोकामना पूर्ण की। इसके बाद तुमने अपने पिता से कहा कि हे पिताजी, मैंने अपने जीवन का लंबा समय भगवान शिव की तपस्या में बिताया है और भगवान शिव ने मेरी तपस्या से प्रसन्न होकर मुझे स्वीकार भी कर लिया है। अब मैं आपके साथ एक ही शर्त पर चलूंगी कि आप मेरा विवाह भगवान शिव के साथ करेंगे। पर्वतराज ने तुम्हारी इच्छा स्वीकार कर ली और तुम्हें घर वापस ले गए। कुछ समय के बाद उन्होंने पूरे विधि विधान के साथ हमारा विवाह कर दिया। भगवान शिव ने इसके बाद बताया, हे पार्वती, भाद्रपद शुक्ल तृतीय को तुमने मेरी आराधना करके जो व्रत किया, उसी के परिणाम स्वरूप हम दोनों का विवाह संभव हो सका। इस व्रत का प्रभाव यह है कि इस व्रत को पूर्ण निष्ठा से करने वाले प्रत्येक स्त्री को मन वांछित फल मैं देता हूँ। भगवान शिव ने पार्वती से आगे कहा कि इस व्रत को जो भी स्त्री श्रद्धा पूर्ण से करेगी उसे तुम्हारी तरह अचल सुहाग की प्राप्ति होगी। इस प्रकार से कथा संपूर्ण होती है। सभी को सुनाए कथा या खुद भी सुने और इस तरह से आपको विधि को संपूर्ण करके व्रत को पूर्ण करना चाहिए। व्रत समाप्ति पर महिलाएं पूड़ी, सब्जी, हलवा इत्यादि, जो लोग अगर पूरे दिन दो दिन व्रत नहीं करना चाहते, वैसे तो तीन दिन का व्रत माना जाता है, लेकिन आप चाहें तो इसे सुबह से शाम तक पूजन तक व्रत व्रत रख सकते हैं। उसके बाद आप व्रत को खोल लें। लेकिन जब भी व्रत खोलेंगे ध्यान रखें पूड़ी, सब्जी, हलवा इत्यादि बनाकर पहले मंदिर में भगवान शिव जी और माता पार्वती को भोग लगाएं, पति को भोजन कराएं, साथ में फिर आप अन्न आपको ग्रहण करना चाहिए। अपनी पत्नी, अपने जो पति हैं उनकी माँ से, यानी अपनी सासू माँ का आशीर्वाद, अपनी ननद का आशीर्वाद अगर इस दिन आप लेते हैं तो माना जाता है ये बहुत ही सर्वश्रेष्ठ होता है। दोस्तों, हरियाली तीज का व्रत है, श्रद्धा पूर्वक रखें और इससे आपका सुहाग भाग अखंड रहता है, दाम्पत्य जीवन में सुख की वर्षा होती है। ध्यान रखें, आज के दिन सभी लड़कियों को, महिलाओं को Mehndi ज़रूर लगानी चाहिए, इसलिए आज के दिन आप Mehndi ज़रूर लगाएं और सभी फ्रेंड्स और फैमिली से इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें ताकि सभी लोग धूमधाम से हरियाली तीज का त्यौहार मना सकें। अपने बागों में झूला डालें, अपने फ्लैट्स में आप झूला डाल सकते हैं, आपके अगर आसपास कोई बगीचा है वहाँ झूला डालें और सभी के साथ आपने आपके आपके जो लोकगीत हैं उस उसको गाते हुए हरियाली तीज का त्यौहार मनाएं। दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, बहुत ही खूबसूरत पर्व है, इसको मनाएं। सभी फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, सभी लोगों से इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें ताकि सभी लोग इस हरियाली तीज के त्यौहार के महत्व को जान सकें। कर लीजिए ये उपाय, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रहें। Love you all, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, पार्वती माता की।